Hello frinds, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स बात करेंगे crypto market news के ऊपर। तो फ्रेंड्स हमेशा की तरह सबसे पहले मार्केट के सेंटीमेंट पर एक नज़र डालेंगे। तो ये जो है मीटर आज के दिन की है और ये 23 पर देखने को मिल रही है। तो मार्केट में फ्रेंड्स जो फियर है वो अभी भी बरकरार है, जिस तरह से मार्केट का सिचुएशन बना हुआ है। तो फ्रेंड्स अब ओवरऑल अभी के टाइम पे करंट टाइम पर मार्केट में क्या चल रहा है उसे एक नज़र देखते हैं। मतलब मार्केट का अभी ओवरऑल मार्केट कैप क्या है और अभी के टाइम पे ग्रोथ है या गिरावट है, उसके बाद से जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसे हम लोग कवर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो आप 983.41 बिलियन डॉलर मतलब 983 बिलियन डॉलर के करीब में आपको ओवरऑल मार्केट कैप बनी हुई है। और यहाँ पे 0.84 मतलब एक परसेंट के करीब करीब जो है मार्केट में अभी ग्रीन सिग्नल है, मतलब इतनी की बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। तो चलो फ्रेंड्स अब बड़े-बड़े जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ लगेंगे उसे एक एक करके कवर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं सबसे पहले वाले न्यूज़ के साथ में। तो यहाँ पर देखो जो फीफा है ये लॉन्च करने वाला है एनएफटी प्लेटफॉर्म अपने सॉकर फैंस के लिए। तो फ्रेंड्स फटाफट से नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखो जो कि इंटरनेशनल सॉकर गवर्निंग बॉडी है जिस जो कि फीफा है, इसी के बारे में ये चीज़ें बताई जा रही है। इसने अनाउंस किया इनकी जो अपकमिंग लॉन्च होने वाली है एनएफटी प्लेटफॉर्म के लिए, जो कि खास तौर पे इनके फैंस के लिए होंगी। जो भी स्पोर्ट लवर है, पूरे ग्लोब की बात करें मतलब पूरे वर्ल्ड की बात करें, तो जहाँ से भी इनके जो फैन हैं उनके लिए ये एनएफटी प्लेटफॉर्म ये खास तौर पर लॉन्च कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखो तो फीफा प्लस जो कलेक्ट है ये साथ में कोलेबरेट करके मिल के ये ऑफर करेंगे डिजिटल कलेक्टिबल्स, मतलब वही एनएफटी वगैरह जो होती है उनको ये प्रोवाइड करेंगे अपनी इस प्लेटफॉर्म पे। और जो भी इनके जो वही जो लवर्स हैं वो सब इन मतलब एनएफटी वगैरह परचेज वगैरह कर पाएंगे। अब यहाँ पे देख सकते हो the greatest game moments of FIFA's World Cup the organisation promised. अब ये यहाँ पे प्रॉमिस करते हैं कि ये काफ़ी अच्छे तरह से जो प्लेटफॉर्म ये लॉन्च कर रहे हैं, जो ये जैसा कि आपको पता है फीफा फुटबॉल के अगर बात कर लो इसमें तो फीफा का कितना बड़ा नाम आता है। तो उसी तरह से तरह से इनके कहने का मतलब है कि जो ऑर्गेनाइजेशन इनकी जो भी प्रॉमिस करती है अपने लॉन्चिंग के बिहाफ पर, उसे ये पूरी तरह से अपने फ़ैन के लिए फुलफिल करेंगे, मतलब कोई भी निराशाजनक चीज़ें देखने को नहीं मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो बोला जा रहा है जो इंडोनेशियन गवर्नमेंट है वो क्या करने वाली है, तो लॉन्च करने वाले है crypto बोर्ड्स, मतलब यहाँ पे इसको आप मार्केट के तौर पे ले सकते हैं, crypto market या फिर crypto के लिए प्लेटफॉर्म ले सकते हो। इसे ये लॉन्च करने के बारे में बात कर रहा है जैसा कि ऑफिशियल कहते हैं। तो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर फिर से देखो जो थोड़ी सी डिटेल्स है कि जो इंडोनेशियन गवर्नमेंट है उन्होंने बोला कि वो लॉन्च करने वाले हैं crypto बोर्ड्स, जो कि इसी साल के अंत तक ये कर देंगे। और ये चीज़ें कहाँ से निकल कर आई हैं, तो हाई रैंकिंग जो गवर्नमेंट ऑफिशियल हैं, अधिकारी हैं बड़े स्तर के, वहाँ से ये खबर जो है कथित तौर पे लीक हुई है, मतलब निकल कर आई है बाहर में। अब यहाँ पे बोलना है कि we will make sure that every requirement procedure and the necessary steps have been taken, he emphasizes. तो फ्रेंड्स यहाँ पे और कुछ चीज़ें इन्होंने ऐड करते हुए बोला कि जो भी ज़रूरी रिक्वायरमेंट्स है, जो प्रोसीजर्स होती हैं या नेसेसरी जो कदम उठाने के लिए होते हैं वो हम लोगों ने ऑलरेडी कर चुका है, मतलब कुछ भी तरह से कोई भी कमी यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी इनकी जो अपकमिंग लॉन्च है प्लेटफॉर्म को, crypto प्लेटफॉर्म या फिर crypto market को लेकर। तो चलो फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं अपने, अपने अगले न्यूज़ के लिए।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो जो इंडिया है इसने क्या किया है, तो सरपास किया है। सरपास करने का मतलब कि यूके से आगे निकल गया। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखो ये पांचवा सबसे बड़ा इकोनॉमी बन गया है। अगर आईएमएफ की डाटा जो है उसके हिसाब से अगर बात करें तो इसकी जो डाटा है वो ये दर्शाती है कि इंडिया पहले छठे स्थान पे था, यूके पाँचवें पे था, अब यूके छठे पे चला गया है, इंडिया पाँचवें पे चला गया है वर्ल्ड बेस अगर बात करें लार्जेस्ट इकोनॉमी के मामले में। तो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा नीचे आएंगे और इसमें थोड़ी सी डिटेल्स पे बात करेंगे, बिकॉज ये न्यूज़ है इंडिया से, तो थोड़ा सा इसे अच्छे से देख लेंगे यहाँ पर। तो फ्रेंड्स पहले देखेंगे एक नज़र डिटेल्स पे। तो यहाँ पर देखो बोला जा रहा है कि इंडिया जो है अब विश्व का पांचवा सबसे बड़ा इकोनॉमी बन चुका है, यूके को सरपास, यूके को पछाड़ते हुए। अब यहाँ पे देखो तो ये बोला जा रहा है कि जो आईएमएफ की जो लेटेस्ट डाटा है वहाँ से ये चीज़ें निकल कर आती हैं। इंडिया के जो फॉर्मर चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र हैं, फॉर्मर चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र हैं, वो उम्मीद करते हैं कि ये जो कंट्री मतलब इंडिया है ये बन जाएगी वर्ल्ड की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी 2028 से 30, मतलब अभी अब 2022 चल रहा है तो मान लो 6 से 8 साल के बाद ये पाँचवें स्थान से तीसरे स्थान पर आ जाएगा, ऐसा इनका एक्सपेक्टेशन है, उम्मीद है, जिस तरह से इंडिया की economy day by day increase कर रही है, ग्रोथ कर रही है। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पर आओ तो अब यहाँ पर देखो बोला जा रहा है यहाँ पे थोड़ी सी और डिटेल में कि इंडिया जो है यूके को सरपास किया लास्ट क्वार्टर 2021 में and is now behind only the, अब किसके पीछे ये रह गया है ये बातें बोली जा रही है। तो जैसा कि एक नंबर पे आपको है अमेरिका यूएस, दो नंबर पे है चाइना, तीसरे नंबर पे है जापान, चौथे नंबर पे है जर्मनी और पाँचवें नंबर पे अब खुद इंडिया है, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। अब यहाँ पे बात की जा रही है कि अगर एक डिकेड के पहले बात करें तो डिकेड मतलब दशक होता है, दशक मतलब कि 10 साल पहले की अगर बारे में बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो इंडिया का पोजीशन था वो लगभग ग्यारहवें स्थान पे था। मतलब कि ये बात की जा रही है आपको 2012 के बारे में कि 2012 के आसपास में 11 नंबर पे था और अभी 2022 चल रहा है, 10 साल बाद ये पाँचवें नंबर पर पहुँच चुका है। तो काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे परफॉर्म करते हुए आगे बढ़ते हुए बाकी कंट्रीज़ को पीछे करते हुए। अब यहाँ पे देखो कार्तिक शर्मा है जिन्होंने ये ट्वीट की है, जिससे कि आप एक नज़र देख सकते हो। अभी ये न्यूज़ वगैरह में भी अक्सर आजकल दिखाया जा रहा है क्योंकि हाल ही फिलहाल में ये चीज़ें रिवील हुई है। और यहाँ पे देख लो तीन सितंबर की ये ट्वीट है। उसके बाद से फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे आओ तो इसी के बारे में बहुत सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स में बात की गई है। और यहाँ पे देखो फिर से यही सारी चीज़ें कि ये कैसे अपना ग्रोथ जो पावर इसके लिए बढ़ा रहा है, अपनी वैल्यू बढ़ा रहा है। तो इस तरह से फोरकास्ट की जा रही है कि जल्द ही 2028-30 आते आते तीसरा स्थान जो है ये ले लेने वाला है। अब बात करें जीडीपी के मामले में तो फ्रेंड्स जैसा कि यूके की जीडीपी जो रही है उससे कुछ हद तक बेटर परफॉर्म किया है किसका, तो इंडिया का जीडीपी। मतलब यूके का उतना अच्छा इस बार परफॉर्मेंस नहीं रहा, उसी के साथ साथ जो यूके है उसको इन्फ्लेशन का भी मार झेलने को मिला है। तो इन ये सब बहुत बड़ा बड़ा रीजन है जिसके कारण से यूके आज पीछे हो चुका है। और फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से एक ट्वीट है उदय कोटक का, यहाँ पर ये एक नज़र देख सकते हो। बाकी और ज़्यादा इसमें डिटेल में बात करने के लिए करें तो बहुत सारी चीज़ें निकलेगी, टेक्निकल डाटा वगैरह बहुत सारी चीज़ देखने को मिलेगी, जिस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हो ये बहुत सारा भर भर के देखने को मिलेगा। बट मेन जो मोटिव था, मेन जो न्यूज़ का सेंस था वो हम लोगों ने समझ लिया है, तो इसे यहीं रहने देते हैं और बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के लिए।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो बोला जा रहा है कि साउथ कोरियन गवर्नमेंट की जो YouTube Channel थी, साउथ कोरियन गवर्नमेंट की जो YouTube Channel थी उसको हैक कर लिया गया ताकि क्या किया जा सके, तो crypto को जो crypto की जो सॉरी वीडियो है उसको एलन मस्क के साथ में प्ले किया जा सके। इस तरह से यहाँ पे जो है हेडिंग मतलब कि न्यूज़ का टाइटल है। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा हम नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखो बोला जा रहा है कि जो ऑफिशियल YouTube Channel था साउथ कोरियन गवर्नमेंट का उसको हैक किया गया है सैटरडे के दिन, मतलब आज मंडे है, दो रोज़ पहले। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि जिसने भी ये किया है उसने ब्रॉडकास्ट किया एक crypto से रिलेटेड, cryptocurrency रिलेटेड क्लिप जो था उसको उन्होंने ब्रॉडकास्ट किया हैक करने के बाद में। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि ये जो वीडियो है क्या फीचर करता है, तो video also featured billionaire and crypto enthusiast Elon Musk, कि ये जो वीडियो क्लिप हैकर्स ने रिलीज़ किया इस प्लेटफॉर्म पे, YouTube Channel पे, ये फीचर करता है एक बिलियनियर और crypto इंथुसियास्ट एलन मस्क, जिसके बारे में आप तो जानते ही हैं। तो ऐसा इस वीडियो क्लिप में दर्शाया गया, मतलब उस वीडियो क्लिप में एलन मस्क भी कहीं ना कहीं थे, तो एलन मस्क का उससे कुछ लेना देना नहीं है। जो हैकर्स थे अब वो एलन मस्क के फ़ैन होंगे या जो भी है, उन्होंने वीडियो क्लिप जो डाली उसमें एलन मस्क भी देखने को मिले। जैसा कि जो लोकल मीडिया है कथित तौर पे सियोल के, मतलब कि वही आपको साउथ कोरिया से निकल रही है खबर, उन्होंने ये चीज़ें को यहाँ पर इंडिकेट किया। तो फ्रेंड्स अब इसी के नीचे आओ तो यही सारी डिटेल्स आपको देखने को मिलेगी, तो इसे रहने देते हैं। और फ्रेंड्स लगभग लगभग अभी के टाइम पर जो बड़े अपडेट्स थे मैंने कवर कर दिए। और हाँ एक चीज़ और, मैं पिछले कई दिनों से, एक वीक नहीं लगभग दो वीक आप बोल सकते हो, काफ़ी ज़्यादा बिजी चल रहा था, तो इस कारण से वीडियो रेगुलर अपडेट नहीं हो रही थी, और अगर हो भी रही थी तो एक दिन में एक वीडियो हो रही थी, बाई चांस किसी दिन दो हो रही होगी। लेकिन अब आपको फिर से एक वीडियो नहीं बोलूँगा मैं, दो से चार वीडियो जिस तरह से मैं सुबह से लेकर रात तक आपको देता हूँ, प्रोवाइड करता हूँ, क्योंकि चौबीस घंटा crypto market ओपन रहता है और हर टाइम के साथ साथ मार्केट में कई सारी न्यूज आते रहती हैं, तो इसलिए आपको काफ़ी सारी जो वीडियोज है अगेन से मेरे चैनल पे देखने को अब मिलने वाली है, ताकि आपको कोई भी न्यूज़ मिस ना करना पड़े। तो चलो फ्रेंड्स फटाफट से अगर वीडियो ये पसंद आई हो तो लाइक करो, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो, और बाकी की और जो न्यूज़ आएंगी मार्केट में या जो बची हुई हैं बाकी के जो मेरे वीडियोज आएंगे उसमें मैं कवर कर दूंगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।